पुर्वी दिली के सांसाथ गौतम गंबीर छेतर में पार्किंग की समस्चा के समाधान के लिए परियास रत हैं गौतम गंबीर के परियास से गीता कलोनी पुस्ता रोट पर मल्टी लेवल पार्किंग बनाने की कवायत सुरु हो गई है अस्थान के निरक्षन को लेकर DDA और EDMC के अधिकारी की एक टीम गीता कलोनी पुस्ची और सफेता बस्ती के सामने नगर निगम की ओस्थाई पार्किंग की जगह मल्टी लेवल पार्किंग बनाने को लेकर सर्वे किया इस मौके पर सांसद गौतम गंभीर के सचीव गौरव अडोरा और अस्थानी निगम पार्सत संदीप कपूर मौजूद रहे गौरव अडोरा ने कहा कि सांसद गौतम गंभीर लंबे समय से परियास कर रहे है कि गीता कलोनी छेतर के लोगों को पार्किंग की समस्था से न आया जाएगा जिसको लेकर DDA और EDMC की जोईन टीम ने सर्वे का काम सुरू कर दिया है गौतम गंबीद चाहते हैं कि सभी परिकिरिया जल्द पूरी कर पार्किंग निर्मान का कार्गी सुरू किया जाए जखिए ये बहुत लंबे समय से यहां चर्चा रही और जब सांसा जी के संग्यान में यह आई तो उन्हों ने इसको जिसे कहते हैं यूद स्तर पे यहां लोगों से मीटिंग करी हमारे स्थानी पार्षट जी इनसे भी चर्चा करी यहां के लोगों से चर्चा करी तो यह आज उसका रिजल्ट ही आया कि आज डीडिये की अधिकारी और EDMC की अधिकारी और हमारे स्तानी पार्षट एक जॉइंट विजिट रखी गई जॉइंट विजिट में आज सारा यहां की इनके जितने भी साइज और मेजरमेंट्स लिया गया डीडिये और पॉजिटिव न पार्किंग की एक बड़ी समस्या है इस इलाके के बगल में गांधी नगर कपड़ा बाजार है जहां हजारों लोग रोजाना आते हैं और उन्हें पार्किंग की समस्या से जूजना पड़ता है इसी को देखते हुए सांसत गौतम गंबीर ने समसान घाट के पास मल्टी ल पार्किंग बनाने की पहल की है जिससे नकेबल छेदर के लोगों को फाइदा होगा बलकि उन हजारों लोगों को भी फाइदा होगा जो गांधी नगर कपड़ा मार्केट में खरीदारी करने के लिए आते हैं और मल्टी लेवल पार्किंग की तो बहुत ज्यादा जरूरत एक सर्वेज पार्किंग चल ले थी जब हमने सांसच जी के संग्यान में लेकर आए और उन्होंने खुद विजिट किया और देखा कि यहां बहुत जरूरत है तो लगा था वो प्रयास कर रहे हैं इसमें और आज मैं धन्नेवाद देना चाहूँगा कि सांसच कारेले से ग जहां आज तो झाल झाल